नमस्कार, आप देख रहे हैं Navbharat Times और मैं हूं केशव। बिहार विधानसभा का मानसून सत्र आज से शुरू हो गया है, लेकिन आज पहला दिन था, शोक सभा के साथ यह सत्र खत्म हुआ है। लेकिन आपको बता दें कि ये सत्र जो है काफ़ी हंगामेदार होने वाला है। ख़ास बात यह रही कि आज महागठबंधन की एकता और मजबूती का संदेश देते हुए तेजस्वी यादव, नीतीश कुमार नजर आए, क्योंकि लगातार जो हाल के दिनों में इस बात की चर्चा लगातार चल रही थी कि सरकार जो गठबंधन में चल रही है उसमें दरार नज़र आ रही है। नीतीश कुमार कभी भी जो है सरकार से पलट सकते हैं, एक बार फिर से नीतीश कुमार पलटी मार सकते हैं। लिहाजा आज नीतीश कुमार और तेजस्वी यादव ने सीधे तौर पर गठबंधन की मजबूती की एकता का जो है वो संदेश दिया। दरअसल एक तस्वीर नज़र आई। दरअसल नीतीश कुमार और तेजस्वी यादव जो है वो एक साथ एक ही गाड़ी में सदन में हिस्सा लेने नजर आए। मैं सबसे पहले चाहूँगा अपने सहयोगी से कि ज़रा तस्वीरों को दिखाएं और दिखाएं कि देखिए इस वक्त जो है सदन ख़त्म हो चुका है और सदन के ख़त्म होने के बाद तमाम जो माननीय हैं वो यहाँ से जा चुके हैं। चूँकि मैं आपको बता दूं कि बिहार विधानसभा का जो मानसून सत्र है 10 जुलाई से शुरू होकर 14 जुलाई तक चलने वाला है और इस 5 दिनों के छोटे से मानसून सत्र के दौरान ये माना जा रहा है कि यह सत्र काफ़ी हंगामेदार होगा। बीजेपी ने इसके लिए काफ़ी अच्छी खासी तैयारी भी कर ली है। तैयारी के मद्देनज़र उसने जिस तरीके से सरकार को घेरना है उसकी रणनीति बना ली है। रणनीति के माध्यम से अगर देखा जाए तो उसने एक तरफ जहां तेजस्वी यादव पर चार्जशीट दाखिल हुई है उसकी तैयारी कर ली है, वहीं दूसरी तरफ शिक्षक बहाली की प्रक्रिया जो जिसमें बदलाव किए गए हैं उसे लेकर मुद्दा बनाने के पूरी तरीके से मूड में है। बिहार की जो लॉ एंड ऑर्डर की व्यवस्था है उस पर सवाल उठाने के मूड में है। और जहां तक बात की जाए कि जिस तरीके से शिक्षक बहाली की प्रक्रिया में बदलाव किए गए हैं उसे लेकर छात्रों का जो अभ्यर्थी हैं उनका जो आंदोलन हो रहा है उसे भी कैश कराने के मूड में है। तो लिहाजा इस बार का बिहार विधानसभा का मानसून सत्र जो 4 दिनों का होगा, आज तो अब 4 दिन बाकी हैं, अब आज के बाद से 4 दिन और अन्य दिनों में होने हैं, लेकिन इस छोटे से सत्र में माना जा रहा है कि पुरजोर जो है सत्ता पक्ष और विपक्ष की लड़ाई देखने को मिलेगी। घमासान जो है वो घनघोर होगा क्योंकि आगामी लोकसभा चुनाव नज़दीक है और इसका असर जो है वो देखने को मिलेगा विधानसभा सत्र के दौरान। सवालों और जवाबों के दौरान भी जो है ये घमासान देखने को मिलेगा। बिहार विधानसभा का मानसून सत्र आज से शुरू हुआ और 14 जुलाई तक चलेगा, लेकिन इस छोटे से सत्र में देखने वाली बात होगी कि किस तरीके से सत्ता पक्ष और विपक्ष हंगामे करता है और इस सत्र का आखिर क्या हश्र होता है। सहयोगी बिट्टू के साथ केशव सुमन सिंह, पटना।